तो आज इस वीडियो मनोंगी पास्केट बॉल यारिंग्स तहां पर मैंने यह सिल्वर शेट ली है पहले इसको थोड़ा सा कट कर लूँगी कट करने के बाद मैं इसमें फैबरिक क्लूव से स्टोन चैन को चपका दूँगी आप इसमें गॉल्डन स्टोन चैन का यूज़ भी कर सकते हैं या फिर आप इसमें जो शेट आती है शाइनिंग वाली ग्लेटर वाली उसका यूज़ भी कर सकते हैं तो यहां पर मैं स्टोन चैन को चार बर लगा दूंगी चार स्टाोन चेन को अब इसको राय होने के लिए गदोवलिजी यहां पर मैंने इसलवर रिंग्स लीड है जो की चैन की दिया उसका मैं न है अभी ए Patriist कर दूंगी किस्पों एक तो चैन को मैं समय वायर के साथ अटेज़ कर दूगी थोड़ी दूरी पर प्रस्टेश कर दूगी उसके बाद में एक और इसके आगे अटेश करोंगी ऐसे ही में पहले एक एक चैन को अटेश कर दूगी आपको अगर गॉल्डन गलर की बनाना हो यह रिंज तो आप इसमें गॉल्डन चैन का यूज़ भी कर सकते हैं और आप मुझे इंस्ट्रेग्राम पर फूलो कर सकते हैं मैं अपने अकाउंट का लिंक कर दिशक्शन मुक्स में डाल दिया है और अगर आप को अदर वीडियो तो आप मेरी प्लैलिस्ट को चेक कर सकते हैं मैंने सारे वीडियो को डालका रखा हुआ है तो क्लिक करकर आप पर यह अदर वीडियो इसको भी तेख सकते हैं अब यहां पर चैन को अपने अटेज किया था उनकों में से आगे-अगे जो चैन है उसके बीच पीच में आटे एक चैन है और उसकी आगे वाली चैन है तो उस चैन को म hetkin बीच में अटेज कर दोंगी एसी क्रॉस कर देंगे एक के बीचे करके सारे चैन को अटेज कर दूंगे आओ आक इसे ही साधर चेन को क्रोस में अटेज कर दिया है अब मैं इस भी वैबरिक लूफ से लगा दूँगी यह रिंग स्टन को और जो हमने स्टार्टिक में रेडी किया था स्टोन चेन के साथ उसको भी मैंस में लगा दूँगी और अगर आपको अधर वीडियोज एक नहीं हैं मेरी तो उसके लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और आप उचे इंस्ट्राग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जाप था उप लाग वाग भी क्या खुट लाग नहीं हिर्च लाग वीडियों कमता वीडियों बाई